हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबका आपके अपने चैनल वेद एकेडमी में। ये हमारी हिंदी पदखंड की थर्ड वीडियो है। अगर आपने प्रीवियस टू वीडियोस नहीं देखी हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, जाकर ज़रूर देखें। और आपको कुछ भी डाउट्स हैं, कुछ भी क्वेरीज हैं तो वो आप हमसे पूछ सकते हैं। आप हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं। टेलीग्राम चैनल का लिंक जो आपको है डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल सब्सक्राइब जरूर कर लें, ताकि जो भी न्यू वीडियो हम अपलोड करें उसका नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। तो चलिए शुरू करते हैं। अभी तक हमने मीराबाई के जो पद देखे थे, आज हम केशवदास के द्वारा लिखी गई सरस्वती वंदना देखेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। हम संदर्भ प्रसंग सहित व्याख्या करेंगे। संदर्भ प्रसंग और व्याख्या में आपको इन जो लाइन्स हैं इनका मतलब बताने के बाद प्रॉपर तरीके से नोट डाउन करा दूंगा। तो एक एक करके अभी हम लाइन का मतलब समझ लेते हैं। पहली लाइन हमारी, बानी जगरानी की उदारता बखानी जाए। यहाँ पर जो हमारे कवि केशवदास जी हैं वह कहते हैं कि परम पूज्य सरस्वती माँ की उदारता का वर्णन नहीं किया जा सकता, बानी जगरानी की उदारता बखानी जाए। हमारे जो कवि केशवदास जी हैं वह कहते हैं कि परम पूज्य सरस्वती जी की उदारता का वर्णन नहीं किया जा सकता, ऐसी मति उदित उदार कौन की भई। संसार में ऐसी श्रेष्ठ बुद्धि किसी में नहीं है जो उनकी उदारता का वर्णन कर सके। नेक्स्ट लाइन है हमारी, देवता प्रसिद्ध सिद्ध ऋषिराज तप व्रत। जो देवता हैं, सिद्ध मुनि हैं, श्रेष्ठ तपस्वी हैं, सभी कह कहकर हार गए, लेकिन उनकी उदारता का कोई भी वर्णन नहीं कर सका। कई कई हारे सब कहीं ना काहू लई। जो देवता हैं, प्रसिद्ध मुनि हैं, श्रेष्ठ तपस्वी हैं, वह कह कहकर हार गए, पर उनकी जो उदारता है उनका वर्णन वह नहीं कर सके। भावी भूत वर्तमान जगत बखानत है। वर्तमान काल, भूतकाल, भविष्य काल बताने वाले जो पंडित हैं वह सभी लोग भी हार गए हैं, लेकिन वह भी जो सरस्वती जी की उदारता है उसका वर्णन नहीं कर सके हैं। केशवदास क्यों ना बखानी काऊ पे भई। यानी कि जो भविष्य काल, भूतकाल, वर्तमान काल का नॉलेज रखने वाले, ज्ञान रखने वाले जो लोग हैं वह भी सरस्वती जी की जो उदारता है उसका वर्णन नहीं कर पाए हैं। पति बरने चार मुख, पूत बरने पांच मुख। जो उनके पति हैं वे पांच मुख वाले श्री ब्रह्मा जी हैं, और छह मुख पूत बरने पांच मुख, पांच मुख वाले जो उनके पुत्र हैं शंकर जी, नाती बरने षट मुख, और जो कार्तिकेय छह मुख वाले नाती हैं, वह भी उनका उदारता का वर्णन नहीं कर सके हैं। पति बरने चार मुख, चार मुख वाले पति ब्रह्मा जी, मुख पूत बरने पांच मुख, पांच मुख वाले पुत्र शंकर जी, नाती बरने षट मुख, छह मुख वाले नाती कार्तिकेय भी उनकी उदारता का वर्णन नहीं कर सके हैं। शंकर जी को ब्रह्मा जी की भाव से उत्पन्न होने के कारण उनको उनका पुत्र कहा गया है और कार्तिकेय शंकर जी के पुत्र हैं, इसलिए वह सरस्वती जी के नाती हुए। तो एक एक करके फिर से हम लाइंस का मतलब और समझ लेते हैं। बानी जगरानी की उदारता बखानी जाए। कवि कहते हैं कि परम पूज्य श्री सरस्वती जी की उदारता का वर्णन नहीं किया जा सकता। ऐसी मति उदित उदार कौन की भाई, ऐसी श्रेष्ठ बुद्धि संसार में किसी में भी नहीं है जो उनकी उदारता का वर्णन कर सके। देवता प्रसिद्ध सिद्ध ऋषिराज तप वृद्ध। केशवदास जी कहते हैं कि देवता सिद्ध मुनि श्रेष्ठ तपस्वी सभी कह कह कर थक गए हैं। कई कई हारे सब कहीं ना कहू लाए, सभी कह कह कर थक गए फिर भी उनकी उदारता का वर्णन नहीं कर सके हैं अभी तक। भावी भूत वर्तमान जगत बखानत हैं, जो वर्तमान काल भविष्य काल भूतकाल का जो ज्ञान रखते हैं। केशवदास कहू ना बखानी कहू पे गई, उन लोगों से भी जो सरस्वती जी की उदारता उसका वर्णन नहीं किया गया है अभी तक। पति बरने चार मुख, चार मुख वाले पति, मुख पूत बरने पांच मुख, पांच मुख वाले पुत्र, नाती बरने षट मुख। और जो छह मुख वाले नाती हैं उनने भी उनकी उदारता का वर्णन करने की काफ़ी कोशिश की, लेकिन वह भी नहीं कर पाए। पति बरने चार मुख, चार मुख वाले पति यानी कि ब्रह्मा जी, पूत बरने पांच मुख, पांच मुख वाले पूत पुत्र यानी शंकर जी, और षट मुख वाले नाती कार्तिकेय उनकी उदारता का वर्णन नहीं कर सके हैं। जो ऐसा कहा जाता है कि शंकर जी का जन्म ब्रह्मा जी की जो भौं होती हैं आंखों के ऊपर जो होती हैं उनसे हुआ था, इसलिए उनको उनका पुत्र कहा जाता है। और कार्तिकेय शिव जी के पुत्र हैं, इसलिए वह सरस्वती जी के नाती हुए। तो अब हम डिटेल में इनको लिख लेते हैं। सबसे पहले संदर्भ। संदर्भ में हमें लिखना होता है कि जो पंक्तियां हम पढ़ रहे हैं वह कौन से चैप्टर से ली गई हैं और उसके जो लेखक हैं वो कौन है। तो संदर्भ है हमारा प्रस्तुत पद केशवदास द्वारा रचित वंदना के शीर्षक सरस्वती वंदना से अवतरित है। यह हमारा यहाँ पर संदर्भ हो गया। अब प्रसंग होता है हमारा ट्रेलर के जैसा कि हम अगर आपको 2 या 3 घंटे की मूवी नहीं देखना है और पता करना है कि क्या होने वाला है तो आप बस ट्रेलर देख लीजिए, आपको पता चल जाएगा मूवी में क्या होने वाला है। तो ऐसा ही हमें प्रसंग होता है, जो सारी व्याख्या होती है उसका निचोड़ हमें प्रसंग में लिखना होता है। तो प्रसंग है हमारा, यहाँ पर कवि ने सरस्वती की उदारता का वर्णन किया है। अब यहाँ से हम व्याख्या स्टार्ट कर देते हैं। आपको स्क्रीनशॉट लेना है प्रॉपर तरीके से। कवि केशवदास जी कहते हैं कि जगत में पूज्य सरस्वती की उदारता का वर्णन नहीं किया जा सकता। संसार में ऐसी श्रेष्ठ बुद्धि किसी में नहीं है जो उनकी उदारता का वर्णन कर सके। देवता, सिद्ध मुनि, श्रेष्ठ तपस्वी सभी कह कहकर हार गए, लेकिन कोई भी उनकी उदारता का वर्णन नहीं कर सका अभी तक। भूतकाल, वर्तमान काल, भविष्य काल बताने वाले लोगों ने भी सरस्वती का वर्णन किया है, लेकिन केशवदास जी कहते हैं कि कोई भी सरस्वती की दया का वर्णन नहीं कर सकता। उनके पति ब्रह्मा जी, पुत्र शंकर जी और उनके नाती कार्तिकेय ने भी सरस्वती की उदारता का वर्णन किया, लेकिन वे भी उनकी उदारता का उचित रूप से वर्णन नहीं कर पाए हैं। आपको स्क्रीनशॉट ले लेना है प्रॉपर तरीके से। ये आपके संदर्भ प्रसंग हुए। यहाँ से व्याख्या स्टार्ट होती है हमारी। अब हम देख लेते हैं कि इसमें विशेष क्या है। तो सबसे पहले सरस्वती वंदना में सरस्वती जी का गुणगान किया गया है और ब्रज भाषा का प्रयोग किया गया है, शांत रस का प्रयोग किया गया है और अनुप्रास अलंकार का प्रयोग किया गया है। I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी। एंड तक हमारे साथ बने रहने के लिए धन्यवाद।